प्राइम ब्रांच आर के पुरम नई दिल्ली रेंज की टीम ने अटेम्ट टू मड़केस में वांटेड एक ऐसे खतरना क्रिमिनल को दबोचा है जो इलाके में अपना दबदबा कायम करने के लिए राह चलते सीधे साधे लोगों से बिना बात के पंगा लेता था पुरिसा में एंडी पीएस के एक मामले में पाँच साल जेल में बंद रहने के बाद इलाके में आते ही अपराथ की दुनिया में अपना वच्चेस्व बनाने के लिए आम लोगों पर बात-बात पर हाथ उठाना, अथियार दिखाना और डराना धमकाना शुरू कर दिया था क्रिमिनल इतना शातिर था कि वारदात करने के बाद मामला शांत होने तक पुलिस को गुमराह करने के लिए अपना फोन दोस्तों को दे दिया करता था और खुद कहीं और जाकर छिप जाता था लेकिन इस बार मामला क्राइम ब्रांच के पास जाते ही उसकी चाला की धरी रह गई क्राइम ब्रांच आर के पुरम नई दिल्ली रेंज की टीम ने उससे फरीदाबाद इलाके से दबोच लिया वांटेड क्रिमिनल की पहचान संगम विहार निवासी 35 वर्षिय योगेश शर्मा और्फ योगी के रूप में हुई है प्राइम ब्रांच विशेश पुलिस उपायुक्त रविंड सिंग यादव ने मामले की जानकारी देते हुए बताया कि 3 और 4 दिसंबर 2022 की राथ शिकायत करता समीर खान अपने घर जा रहा था तभी आरोपी रवी रमन, अमन्व योगेश शर्मा और्फ योगी ने बिना बात के गाली गलोच करते हुए उनके उपर हमला कर दिया आरोपी योगेश ने एक देसी पिस्तॉल से शिकायत करता समीर पर हमला कर दिया था योगेश ने गोलिया चलाए लेकिन शिकायत करताने खुद को बचा लिया था इस संबंद में संगम विहार थाने में मामला दर्च किया गया था हाला कि इस मामले में संगम विहार थाने की पुलिस टीम ने तीन आरोपियों को पहले ही गिरफतार कर लिया था लेकिन आरोपी योगेश शर्मा और्फ योगी फरार चल रहा था। Wanted Criminal योगेश शर्मा और्फ योगी स्थानिय पुलिस को चक्मा देकर अपनी गिरफतारी से बचा हुआ था। बारदात के एक महीने बाद भी योगेश के गिरफतार ना होने से लोगों में देहशत का महौल बना हुआ था आम लोगों में वांटेट प्रिमिनल योगेश शर्मा और फ्योगी का दर खत्म करने और आरोपी को जल्द से जल्द दबोचने के लिए रवीन्द सिंग्यादव विशेश पुलिस आयोफ प्राइम ने आरके पुरम प्राइम ब्रांच नाई दिल्ली रेंज को जिम्मेवार जिम्मेवारी मिलते ही जॉइंट सीपी क्राइम एस डी मिश्रा और अमिद बोयल दी सीपी क्राइम ने उमेश बर्थवाल एसीपी की क्लोज सुपर्विजन वर इंस्पेक्टर राकेश कुमार के नित्रित्व में एस आई किरपाल, विकास, हैद कांस्टेबल सूर्य टास्क मिलते ही तेज तर्रार इंस्पेक्टर राकेश कुमार ने वांटिद प्रिमिनल योगेश शर्मा और फ्योगी की हिस्ट्री खंगाली तो पता चला की आरोपी आदतन अपराधी है और उसकी लंबी क्राइम हिस्ट्री है टीम ने आरोपी के मुबाइल नंबर को सविलांस पर लगा कर उसकी एक्टिविटी और मूव्मेंट पर नजर रखनी शुरू कर दी मुबाइल की लोकेशन संगम विहार इलाके से आ रही थी टीम ने आरोपी के मुबाइल की लोकेशन पर छापे मारी की तो बड़ी चोकाने वाली बात सामने आई मुबाइल को संगम विहार इलाके में एक्टिव था लेकिन वांटेट क्रिमिनल योगेश शर्मा ओर्फ योगी मौके पर नहीं था टेज तर्रार इंस्पेक्टर राकेश कुमार को समझते देर नहीं लगी कि अपरादी बढ़ाही शातिर है और पुलिस को गुमराह करने के इरादे से फोन संगम विहार इलाके में छोड़कर कहीं और जाकर छिपा हुआ है इंस्पेक्टर राकेश कुमार ने वांटिट क्रिमिनल योगेश शर्मा ओर्फ योगी को दबोचने के लिए अपनी रणनीती चेंज की टीम को पता चला कि आरोपी के माता पिता और बड़ा भाय फरीदाबाद के रोशन नगर इलाके में रहता है टीम ने जब रोशन नगर में च्छा पिमारी की तो परिवार ने टकासा जवाब दिया कि हमने उसे बेदखल कर दिया है और उससे हमारा किसी भी प्रकार का तालुप नहीं है लेकिन तेज तर्रार इंस्पेक्टर राकेश कुमार को आरोपी के परिवार की बात पर रतिभर भी भरोसा नहीं हुआ उन्हें पूरा यकीन था कि आरोपी अपने परिवार के तच में है इसलिए आरोपी के परिवार के आसपास मुख्बिरों का जाल बिच्छाने के साथ साथ टीम के कुछ जवानों को साधी वर्दी में तैनात कर दिया तेज इंस्पेक्टर राकेश कुमार का शक उस समय सही निकला जब तीम के हैद कांस्टेबल सूर्यडेव को अपने सोर्स से पता चला कि आरोपी वास्तव में अपने परिवार के तच में है और देर राध धर भी आता है Head Constable सूर्य देव की information पर टीम ने दिन रात आरोपी के परिवार पर नजर रखनी शुरू कर दी और जैसे ही आरोपी अपने माबाप के घराया टीम ने उसे दबोच लिया Wanted Criminal 35 वर्षिय योगेश शर्मा और फ्योगी संगम विहार दिल्ली का रहने वाला है और वर्दमान में रोशन नगर, फरीदाबाद, हर्याना में अपने-पने माता-पिता और बड़े भाई के साथ रह रहा था इनसे केवल आठवी कक्षा तक पढ़ाई की है काफी समय तक इसने एक निजी टेक्सी ड्राइवर के रूप में काम भी किया है वर्ष 2017 में ओरिसा में NDPS के एक मामले में इनोवा कार में भांग ले जाते समय से गिरफतार किया गया था यह अक्टूबर 2022 में ओरिसा जेल से रहा हुआ था जेल से आते ही संगम विहार इलाके में इसने गुंडागर्दी शुरू कर दी थी इसके खिलाफ पहले से ही थाना संगम विहार में चार और न्यूफ्रेंस कॉलोनी थाने में एक आपरादिक मामला दर्ज है क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है खरी खबर और सच दिखाने की हिम्मत सच दिखाते हैं हम विश्रू तंसनी ऑफ इंडिया हिंदी सफ्ताहिक न्यूजपेपर हर रविवार आपके द्वार वो आप तक पहुँचाता है क्राइन से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ पांच दुबे में इनके उचाने में और रात के अंधेरे में हर अपराद पर है हमारी कड़ी नज़र जुर्म के हर खबर से कराएंगे आपको रूप देखना न भूलेंगे संसनी ऑफ इंडिया कहीं डर तो कहीं धर्द करें तो कहीं आत्म हत्या तो कहीं हत्या कहीं तो कहीं अध्या कहीं साजिश्ट हर जुर्म का करेंगे पर्दा फार देखें हर रोज रास साड़े दस बजिश्ट संसनी ऑफ इंडिया है करो जुर्म है करो अलाए प्रद करेंगे तो कहीं तो कहीं है झालो कहीं तो कहीं है पूल जुर्एल